कर दोस्तों स्वागत आपका हमारे न्यूज यूटूब चनल में दोस्तों एक बार फिर आज जिरूए हैं बड़ी अपडेट के साल लाखो करमजर पैंसन बोगियों के लिए गुड न्यूज लेकर जहां दोस्तों आपकी पैंसन उसमें बुडूतरी हो चुकी है और ब्यास दरे हैं वो उसमें भी जबरदस्त बुडूतरी आपको देखने को मिलें कि हम आपको इस वीडियो के मादम से डिटेल से बताएंगे जुटे रही दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लाश्ट तक दोस्तों वीडियो को स्टाट करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है अग दोस्तों बिना किसी दिर के वीडियो को स्टाट करते हैं कर दोस्तों क्रमचारी भाविशनीदी संगठन के लगबग सेड़ 6 करोड से ज्यादा पीएफ खाताधारकों के लिए अच्छी कबर है मोधी सरकार होली से पहले 12 मार्च 2022 को करोड खात धरकों को खुसकबरी दे सकती है दोस्तों हम आपको मीडिया रिपूट के अकोर्डियों बताते हैं कि दो दिन बाद 11 और 12 यानि कि आज और कल को गुहाटी में ये पीएफो के सेंटर बोर्ड ओफ ट्रस्टीं सी बीटी की एक बड़ी बैठक होनी वाली है दोस्तों जिसमें ब्यासदरो और 15 बड़ाने पर फैसले लिया जा सकता है पांच राजे के चुनावी नतीजे आने के बाद इस बैठक में बेहती आयम फैसले लिये जा सकते हैं दोस्तों जो सेंटर बोर्ड ओफ ट्रस्ट है उसने जो राजदर निक गवाटि उसमें एक बैठक बुलाई है जिसमें एपिएफो जो फाइनेंसियल येंफ तो जार 21 और 22 के लिए पिएफ पर ब्यासदरे पर फैसला किया जाएगा और इस बैठक में केंद्रे मंत्री भी सामिल होंगे और संबावना जिताई जारे की सरकार पिएफ पर ब्यासदरों में इजाफा कर सकते हैं वहीं पैंसन को लेकर भी गुड नो सुनने को आपको मिल सकती है होली से पहले होने वाली केंद्रे क्रामचरी निदी संगठन याने की EPFO की CBT की बैठक में मुझूद वितिय वरस की ब्यासदरों पर चर्चा होगी और बोरोड वित वरस के लिए ब्यासदर तैय करेगा इसके बाद CBT अपनी सिपारी सिवित मंत्रेल को सुपेंगे जहां ब्यासदरों पर आखरी मुहर लगेगी दोस्तों संभावना जताई जारी है कि मोधी सरकार क्रामचरी भवशे निदी संगठन के सस्क्राइबर्स को ब्यासदर बढ़ाने का एलान कर सकती है और उसका तोफा देखी सुतरों की मुताबिक दोस्तों मोजुदा वित वरस में 8.5% ब्यासदरों पर सहमाती बन सकती है क्रामचरी की निगाएं आप दो दिन बाद होने वाले इस काविनेट बैठक पर टिकी हुई है हाल ही में केंद्रिय सरम्मंत्री वुपिंदर यादों ने जानकारी देखी से एहम बैठक में ब्यासदरों के निरना का परस्ता भी सुचीवन है EPFO के केंद्रिय नाश्री बोर्ड की बैठक मारस में गुआटी में होगी जिसमें 2021 के लिए ब्यास दरेता होने का परस्ता रख जाएगा और यह फैसला अगले वीत व्रस के लिए आगामी के अनुमान के आदार पर किया जाएगा वहीं EPFO की फाइनेंसी इन्वेस्टमेंट ओफ ओडिट कमेटी ने अपनी सिपार्शी को बेजी है दोस्तों बैठेक से पहले अब तक के जो गुटना करम है एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं EPFO ने फाइनेंसी इल 2021 और बाइस ने अपने जो सस्क्राइबर्स को 8.5 फिज़ी का ब्यास दिया था दोस्तों बीते साल मार 2021 में स्रीनगर में हुई बैठे में CBT ने 2020 के लिए संदेशो के खाते में EPFO जमार रासी 8.5 फिज़ी वार्षिक ब्यास दर देने की स्पारिस की थी जिसके बाद वित मंत्राले ने इबी इस परस्ताव पर मुहर लगा दी थी इसके बाद EPFO के सेंटर बोर्ड ओफ ट्रस्टी की बीते साल नुमंबर में बैठक हुई और लेकिन जो EPFO बढ़ाने पर कोई फैसला नहीं हो पाया लेकिन आप 11 और 12 मार्ज को होने वाल इस बैठक में अंतिम फैसला हो सकता है दोस्तों साल 2011 और 12 में PF की दरे 8.25 फीज़ी रही और 2013 और 14 में EPFO PF जमा करने पर 85.6 फीज़ी जो ब्यासदर होगा 2012 और 2013 में PF की ब्यासदरे 8.5 फीज़ी पर पहुंच गई 2018 और 2019 में PF की ब्यासदरे 8.65 फीज़ी थी अगर हम बात करते हैं 2016 और 2017 की तो ये 8.65 फिजदी और 17 और 18 की बात करें तो 8.55 फिजदी थी अगर दोस्तो 2019 और 2020 के लिए जो ब्यास दरे हैं वो 8.5 फिजदी तैकिकी थी जो पिछले 7 वरस से सबसे कम है अभी पिएफ में जमाप पैसे पर 8.5 फिजदी की दिया जो ब्यास दर है उस पर दिया जा रहा है दोस्तो ये थी आज की हमारे लेटर सब्डेट आई होप आपको वीडियो अच्छे लगे हो दोस्तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जुरूर करें सब्सक्राइब करें और जद से जद अपने फ्रेंज के साथ सेर जुरूर करें मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में बड़ी अपडेट के साथ तब तक के लिए आप सुभी को हमारे और से जैहिन जैजवान जैकिसर